हाय एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं TCS BPS की। तो ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि टीसीएस में किस टाइप से हाइक्स होती हैं, तो आपकी जो सैलरी है वो तीन साल बाद आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो TCS BPS में, ठीक है। तो देखो, अब इसमें दो फैक्टर सबसे पहले आती हैं। वो दो फैक्टर क्या हैं कि जब आप TCS BPS ज्वाइन करते हो, एज अ फ्रेशर आप ज्वाइन करते हो, तो यहाँ पर काफ़ी बैंड की चीज़ें होती हैं। कोई भी आपको एक्यूरेट सैलरी इसलिए नहीं बता सकता क्योंकि जो आप एक साल में अपना परफॉर्मेंस दोगे उस परफॉर्मेंस के हिसाब से आपकी हाइक्स होंगी। साथ ही साथ में हाइक्स एक और फैक्टर पर डिपेंड करती हैं, वो होती हैं कंपनी की ग्रोथ। जैसे अभी कोविड आया था तो कोविड के टाइम पे कंपनी को काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ, मतलब कंपनीज का रेवेन्यू उतना ज़्यादा नहीं गया, तो उस कोविड पीरियड में उन लोगों ने हाइक्स कम दी थी। मतलब उस फाइनेंशियल ईयर में कंपनी कितनी ग्रोथ कर रही है उस पर भी आपका हाइक डिपेंड करता है। और दूसरा फैक्टर होता है कि आपने उस साल में परफॉर्मेंस कैसे किया, तो उस पर आपका हाइक डिपेंड करता है, ठीक है। अब टीसीएस में क्या होता है कि यहाँ पे आपकी रेटिंग्स होती हैं। अब क्या होता है कि जो आपकी TCS BPS की सैलरी होती है वो बहुत लो होती है, तो इसलिए इसमें जो हाइक्स होती है, हाइक का परसेंटेज थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि अगर वो कम रखेंगे तो होगा क्या कि आपकी सैलरी मुश्किल से दो सौ चार सौ रुपये बढ़ेगी, तो वो कोई मतलब नहीं रहता। तो इसलिए थोड़ा सा इसमें हाइक परसेंटेज ज़्यादा होता है BPS में स्टार्टिंग, स्टार्टिंग के ईयर्स में, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, जो एक BPS की जॉब है और एक टीसीएस आईटी की जॉब है, दोनों के बीच में आप देखोगे तो दोनों के बीच में हमेशा लगभग आपको 40% का अंतर मिलेगा, 40% का अंतर मिलेगा। ये आप दिमाग ध्यान में रख सकते हो कि सपोज अगर कोई आईटी में है टीसीएस के और वो अगर सपोज 3.5 लैक्स कमा रहा है, तो जो BPS की सैलरी होगी उससे वो 40% कम होगी, मतलब लगभग 40% आप मान सकते हो दोनों की पोस्ट में अंतर रहता है। तो अब मैं स्टार्ट करता हूँ। तो देखो, TCS BPS जब आप ज्वाइन करते हो तो यहाँ पे दो कंडीशन होंगी। हमेशा सैलरी एक बैंड में होती है, तो TCS BPS की जो स्टार्टिंग सैलरी है वो एक बैंड में होती है, वो होती है 1.7 LPA to 2.3 LPA। अब ये जो 1.7 LPA to 2.3 LPA है, इसमें होता क्या है, जो आपकी इन हैंड सैलरी है वो लोएस्ट आपकी दस हज़ार रुपये होगी टेन के, और हाईएस्ट आपकी हो सकती है चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये, फिफ्टीन के, ठीक है। तो इसके बीच में कहीं लाई कर रही होगी, डिपेंडिंग अपॉन आपका सिलेक्शन किस जगह से हुआ है, ऑफ कैंपस में, ऑन कैंपस में, कैसे आपका सिलेक्शन हुआ है, काफ़ी चीज़ फैक्टर्स रहते हैं। तो आपकी मिनिमम सैलरी टेन के होगी और हाईएस्ट फिफ्टीन के होगी। अब यहाँ पर मैं जो सैलरी डिस्कस करूँगा, मैं इन्हीं दोनों बैंड के हिसाब से डिस्कस करूँगा कि सपोज आपका सिलेक्शन हुआ है, आपकी टेन के सैलरी और फिफ्टीन के सैलरी है, मतलब इसके बीच में ही कहीं लाई करती है आपकी मिनिमम टेन के और हाईएस्ट फिफ्टीन के। अब मैं बात करता हूँ कि एक साल बाद आपकी सैलरी कितनी होने वाली है, ठीक है। तो देखो, फर्स्ट ईयर में जो इसका इंक्रीमेंट है, अब मैं आपको करेक्ट तो नहीं, मतलब करेक्ट तो मैं जैसे आपको बताया आपकी परफॉर्मेंस पर डिपेंड करेगा, इसलिए मैं एवरेज बता रहा हूँ। तो जनरली जो लोगों को मिलता है वो लगभग इसमें ट्वेंटी परसेंट का इंक्रीमेंट मिल जाता है आपको फर्स्ट ईयर में। तो अगर आपकी टेन के सैलरी है फर्स्ट ईयर में, जो उसकी होती है, काफ़ी लोगों की जो ज्वाइन करते हैं अक्सर लोगों की टेन के के अराउंड ही आपकी सैलरी होगी, तो फर्स्ट ईयर में ट्वेंटी परसेंट का आपका इंक्रीमेंट मिलता है।
और आपका जो बेस पैकेज है वो आपका बढ़ के अब 1.7 के नहीं रह जाता, अब आपका पैकेज जो है वो 1.7 के से अब आपका हो जाता है 2 लैक्स, ठीक है। कितना हो जाएगा? 2 लैक्स, मतलब आपको लगभग 30,000 टू 35,000 का इंक्रीमेंट मिलता है। आपका 1.7 था पहले जो लोएस्ट वाला पैकेज था, अब आपका हो जाएगा मतलब 30,000 या 32,000 आपका इंक्रीमेंट हो जाएगा। और आपकी जो दस हज़ार रुपये सैलरी आ रही थी अब आपकी वो सैलरी बढ़ के हो जाएगी बारह हज़ार रुपये, मतलब दो हज़ार रुपये का इंक्रीमेंट होगा फर्स्ट ईयर में, ठीक है। ये मैं एवरेज परफॉर्मेंस के हिसाब से बता रहा हूँ, एवरेज फैक्ट्स के हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। और जो जिनका हाईएस्ट बैंड था, जो 14 के या 15 के कमा रहे थे, चौदह हज़ार या पंद्रह हज़ार रुपये कमा रहे थे, तो उनका जो सैलरी होगा उनका हो जाएगा सत्रह हज़ार रुपये, मतलब उनके में भी लगभग दो हज़ार तीन हज़ार का इंक्रीमेंट होगा, उनका भी आप सत्रह साढ़े सत्रह हज़ार रुपये इंक्रीमेंट मान सकते हो। तो ये सैलरी एक साल के बाद है, एक साल के बाद जिनकी दस हज़ार थी वो बारह हज़ार हो गई, जिनकी पंद्रह हज़ार चौदह हज़ार थी वो सत्रह हज़ार के समथिंग आपकी सैलरी हो जाएगी। और आपका जो पैकेज वन पॉइंट सेवन था वो लगभग आपका उसमें thirty thousand to thirty four thousand का उसमें आपको इंक्रीमेंट मिल जाएगा। अब बात करता हूँ सेकेंड ईयर। सेकेंड ईयर में भी जो आपका हाइक परसेंटेज रहता है वो आपका 18% टू 22% के समथिंग पे कुछ रहता है, जिसमें आपका नॉर्मल इंक्रीमेंट जो होता है वो आपकी सैलरी में होता है लगभग 40,000 रुपीज़ का। तो अभी आपकी सैलरी लगभग 2 लैक्स है आफ्टर वन ईयर, अब आपकी सैलरी इंक्रीमेंट होकर टू लैक्स फोर्टी थाउजेंड हो जाएगी, जिसमें आपका जो पे पैकेज है पहले आपको अभी बारह हज़ार रुपये मिल रहे थे आफ्टर वन ईयर, अब आपको लगभग fourteen thousand to fourteen five fourteen point five thousand rupees मिलने लगेंगे, यानी कि चौदह हज़ार या फिर साढ़े चौदह हज़ार रुपये समथिंग आपको मिलने लगेंगे after completion of two year. और जो हाईएस्ट बैंड में चल रहे हैं या परफॉर्मेंस हाई में चल रही है, ये लोएस्ट बैंड वाले हैं, जो हाईएस्ट बैंड वाले चल रहे हैं उनकी सैलरी कितनी हो जाएगी? उनकी सैलरी हो जाएगी लगभग, उनकी सैलरी आप समथिंग समझ सकते हो कि उन्नीस हज़ार से बीस हज़ार रुपये सैलरी उनकी हो जाएगी जो हाईएस्ट बैंड में चल रहे हैं, ठीक है। लोएस्ट बैंड वालों की कितनी हो जाएगी अब आपको क्लियर हो रहा होगा, लोएस्ट बैंड वालों की हो जाएगी चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार के समथिंग, और हाईएस्ट बैंड वालों की उन्नीस बीस हज़ार के समथिंग, मतलब पाँच हज़ार रुपये का गैप है यहाँ टोटल। अब जब आपका सेकंड ईयर इंक्रीमेंट होता है तो आपकी बीपीओ पोजीशन बढ़ती जाती है। जब आप स्टार्ट करते हो बीपीओ जीरो से करते हो, फिर बीपीओ वन, बीपीओ टू, ऐसा आपका प्रमोशन होता है। तो यहाँ आप एक को एक थर्ड ईयर में एक थोड़ा सा अच्छा इंक्रीमेंट मिलता है और लगभग आपका फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ सैलरी बढ़ जाता है। तो आपकी सैलरी आफ्टर थ्री ईयर्स हो जाएगी टू पॉइंट नाइन लैक्स, जो फोर पॉइंट जो टू पॉइंट फोर था वो टू पॉइंट नाइन पहुंच जाएगा और टू पॉइंट नाइन से आपकी सैलरी लगभग पहुंच जाएगी यहाँ पर बीस हज़ार रुपये। और जो हाईएस्ट बैंड वाले हैं उनकी पहुंच जाएगी पच्चीस हज़ार रुपये, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये का गैप है जैसे मैंने आपको बताया था, उनकी हो जाएगी पच्चीस हज़ार रुपये इन हैंड सैलरी, ठीक है। तो आप समझ सकते हो कि आप तीन ईयर्स में आपकी सैलरी टीसीएस में कहाँ पहुंच जाएगी अगर आपने BPS में, अगर आप सोच सकते हो अगर आपने दस हज़ार रुपये पे ज्वाइन किया है, दस ग्यारह हज़ार रुपये के समथिंग पे ज्वाइन किया है BPS को, तो आपकी सैलरी बीस हज़ार के समथिंग कुछ हो पाएगी आफ्टर थ्री ईयर्स, ठीक है।
वहीं अगर आपने ज्वाइन किया एक हाईएस्ट बैंड पे तो आपकी पच्चीस हज़ार तो मैंने वैसे बताया है, लेकिन आपकी इतनी भी नहीं होगी, आपकी बाईस हज़ार टू पच्चीस हज़ार के समथिंग कुछ होगी। लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फैक्टर्स आते हैं और जो फैक्टर्स होते हैं वो आते हैं आपके परफॉर्मेंस और कंपनी का परफॉर्मेंस। ये मैंने आपको शुरू में भी क्लियर किया था। ये मैंने आपको बिल्कुल एवरेज सिनेरियो दिया है जिसमें हाँ अगर सब कुछ ठीक चल रहा है, आपका परफॉर्मेंस भी ओके ओके चल रहा है, कंपनी का परफॉर्मेंस भी ओके चल रहा है, तो आपका लगभग होता है। वरना क्या होता है कि अगर आप लो परफॉर्मर हो, लो परफॉर्मर, तो आपका आ, मतलब आपका जो इंक्रीमेंट है वो ट्वेंटी परसेंट नहीं होगा, फिर आपका लगभग फिफ्टीन परसेंट, टेन परसेंट इतना भी कुछ हो सकता है। तो जो आपकी सैलरी होगी, अगर आप एक दो साल लो परफॉर्मर रहते हो तो जो आपकी तीन साल में सैलरी आपकी ट्वेंटी के पहुंच रही है वो ट्वेंटी के नहीं होगी, वो कहीं सोलह हज़ार से अठारह हज़ार के बीच में लाया कर रही होगी। अगर आप एक एवरेज परफॉर्मर हो तो बीस हज़ार के समथिंग और आउटस्टैंडिंग परफॉर्मर हो तो बाईस हज़ार चौबीस हज़ार के समथिंग आपकी सैलरी लाया कर रही होगी। So this is all about TCS salary after three years. I know ये बहुत ज़्यादा कम है, इसलिए जब मैंने एक वीडियो बनाई थी TCS BPS की तो वो आप देख सकते हो, TCS BPS job role, I hope आपने देखी ही होगी, यूट्यूब पे नंबर एक पे आती है जब आप सर्च करोगे TCS BPS job role. तो उसमें इसलिए मैंने बताया था कि BPS में ज़्यादा समय टिकने से कोई फ़ायदा नहीं है। कैरियर का स्टार्टिंग एज है, आपको कुछ और नहीं मिल रहा है तो BPS ठीक है, लेकिन दो तीन साल बाद आप एक साल बाद, एक साल बाद ही आप स्विच करने का कोशिश करो, क्योंकि ये, आ, ये सैलरी बहुत ज़्यादा कम है। तीन साल बाद आपकी सैलरी बीस हज़ार रुपये लगभग पहुंच रही है, जो बहुत ज़्यादा कम है मार्केट स्टैंडर्ड्स के हिसाब से। तो thank you so much for watching this video. I hope आपको काफ़ी चीज़ समझ में आई होगी and hope you like this video. और अगर आपको किसी और कंपनी पर इस प्रकार की वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। Thank you so much.